ये पलटी हुई बोगी देखकर अगर आपका दिमाग नहीं चकरा जाए तो हमको कहिएगा। और उसके बाद जो आपको स्क्रीन पर अभी दिख रहा होगा वो बक्सर के रघुनाथपुर की तस्वीरें हैं, जहां पर North East Express कल रात को नौ बजकर पैंतीस मिनट पर डीरेल हो गई। और डीरेल हुई तो ऐसी डीरेल हुई कि सारी बोगियां अलग हो गई। कोई बोगी खेत में पड़ा है, किसी बोगी का चक्का खेत में ढुलक चुका है, किसी बोगी का सारा सामान इधर उधर पड़ा है, कोई बोगी का वातानुकूलित का जो शीशा होता है वो फूट गया है। और ये सब कुछ जब कल रात को नौ बजकर पैंतीस मिनट पर हो रहा था तब आप सब बहुत चैन की नींद में सो रहे होंगे। और उसके बाद आपको तस्वीरें दिखाते हैं। और ये तस्वीर देखिए, जेसीबी जो एक बोगी को साइड करने के फिराक में है। वो लोग चाहते हैं कि जल्दी से इस बोगी को हटा दिया जाए, वो लोग चाहते हैं कि इस बोगी को हटाकर इस लाइन को चालू किया जाए, लेकिन अफसोस कि इसमें बहुत देर लगने वाला है। और जिस घटना का हम जिक्र कर रहे हैं उसका ब्यौरा जब आपको देंगे तो आपका भी रोंगटा खड़ा हो जाएगा। घटना एक ऐसी ट्रेन की जो आनंद विहार से खुलकर गुवाहाटी को यानी कि कामाख्या मां के मंदिर में जा रही थी। घटना एक ऐसे रेलवे हादसे की जिसमें कहा जा रहा है कि 100 लोग घायल हैं। मृतकों की संख्या का वर्णन करने में हमको डर लग रहा है, क्योंकि कब हमको कौन सी सरकारें झूठा ठहरा दे इसका कोई मेरे पास सबूत नहीं रहेगा। लेकिन इन तस्वीरों को देखकर अगर आपको बिल्कुल बुरा नहीं लग रहा है, सरकार पर गुस्सा नहीं आ रहा है, तब आपके अंदर कोई खोट है। ये तमाम बोगियां अपने अपने पटरियों से डीरेल हो चुकी हैं। ये तमाम बोगियां अपने अपने पटरियों से डीरेल होने के बाद दो तीन बार पलट चुकी हैं। और उधर भी जहां आपको हमारी कैमरा के नजर से देख देख नहीं पाएंगे आप, वहां की भी स्थिति ऐसी है। ये बक्सर जिले में पड़ने वाला वो रघुनाथपुर स्टेशन है, जिस रघुनाथपुर स्टेशन के लिए प्रधानमंत्री मोदी साहब ने कहा था कि इसको हम एक वक्त में मॉडल स्टेशन बनाएंगे। वो मॉडल स्टेशन जो एक तरीके से इतिहास लिखेगा और मोदी सरकार के काम का वर्णन करेगा, बताएगा कि मोदी जी कितना शानदार काम करते हैं। और उस शानदार काम का नतीजा आपको सामने दिख रहा होगा। कभी बालेश्वर में कुछ हो जाता है, कभी रघुनाथपुर में कुछ हो जाता है, और कहने को सिर्फ इतना है कि पटरी में कोई ग्लिच था, कभी कहा जाएगा कि सिग्नल नहीं मिला, कभी ये कहकर बात को टाल दिया जाएगा कि देखिए भाई साहब हम अभी पता करने का प्रयास कर रहे हैं कि वहां पर क्या हुआ होगा। लेकिन जो मंजर, जो तस्वीरें आपको अपने स्क्रीन पर दिख रही होंगी, वो ये वो असलियत है जिसको आप झुठला नहीं सकते हैं। यहाँ दिखाइए, ये तमाम भीड़ ये पलटी हुई बोगियों को देखने के लिए इकट्ठा हुई है और इनको लग रहा होगा कि कितना शानदार सा बात है। वहां दिखाइए, वहां भी खूब भीड़ है और जेसीबी से काम चल रहा है। कहने को तो एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीमें आ गई हैं, कहने को तो रेलवे का बल भी आ गया है, कहने को तो ऐसा भी हो गया है कि सब कुछ एकदम से ठीक हो जाएगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये कब ठीक होगा, ये कैसे ठीक होगा, ये किसी को पता नहीं है।
रघुनाथपुर आज एक तरीके से मायूस है, इसलिए मायूस है क्योंकि लाल बत्ती की गाड़ी गोए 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 करते हुए यहाँ पर आई तो है, लेकिन अफसोस कि वो इसलिए आई है क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। हमने बोगी के भीतर जाकर देखा तो स्थिति नाजुक थी। कोई अपना खाना छोड़कर भाग गया था, किसी महिला का चप्पल छूटा हुआ था, किसी पुरुष का जूता छूटा हुआ था, कोई किसी का खाना ऊपर लटक रहा था, किसी का पानी का बोतल का ढक्कन कहीं और था, उसका बोतल कहीं और था। और उसके बाद ये तस्वीरें देखकर हमारे हमारा कलेजा पसीज गया और हमें लगा कि चलिए आपको दिखा कर ये बताते हैं कि हमारी सरकारों ने क्या इंतजामात किए हैं और इस इंतजामात पर आपकी क्या विचार हैं, जरूर लिखकर बताइएगा, क्योंकि हमें इंतजार है आपके विचारों का। जो विचार कम से कम क्रांतिकारी ना सही, सरकारों से सवाल पूछने के लायक तो होने चाहिए, और इसीलिए होने चाहिए ताकि उन सरकारों को भी इस बात का डर लग सके कि हमसे भी कोई सवाल पूछने वाला है। रघुनाथपुर के इस स्टेशन के बगल वाले घर पे खड़े हैं, क्योंकि पुलिस वाले साहब ने कहा है कि आपको कवर करने नहीं दिया जाएगा, लेकिन हम भी ढीठ है, कवर करना था तो चढ़ गए। अपडेट करते रहेंगे। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।